तो चेन्नई का हिसाब चेन्नई में ही बराबर हो गया है और एक एक टीमें जाएंगी अहमदाबाद। अब सवाल यह है कि भारत ने जो यहां पर हासिल किया, क्या अहमदाबाद की कंडीशंस में बदल तो नहीं जाएगा, क्योंकि वो पिंक बॉल टेस्ट मैच है। पिंक बॉल टेस्ट मैच मतलब day night test match. Day night test match का मतलब है कि वहां पर कंडीशंस ऐसी नहीं होंगी जो इस विकेट में आपने देखी। वहां पर आपको घास देना होगा, क्योंकि गेंद का जो रंग है पिंक बॉल का वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और वो जल्दी से डिसकलर ना हो, इसलिए आप घास देते हैं। घास भी देंगे और उस टेस्ट मैच में एक सेशन दिन में होता है, दो शाम को होते हैं। तो यानी कि इतना स्पिन फ्रेंडली कंडीशंस तीसरे टेस्ट मैच में नहीं होंगी और इंग्लैंड शायद अपनी ताकत के साथ उतरेगा, जिमी एंडरसन को भी खिलाएगा और तेज गेंदबाजों को मदद मिलेगी। भारत भी अपनी टीम में बदलाव करेगा। लेकिन सवाल यह है कि अब World Test Championship में क्या होगा, क्योंकि भारत दूसरी पायदान पर पहुंच गया है और दो में से भारत को एक भी टेस्ट हारना नहीं है और कम से कम एक मैच जीतना है। लेकिन इंग्लैंड ने जो पहले टेस्ट मैच में जीत हासिल की, मुझे लगता है कि वो यहां पर न सिर्फ नतीजे के लिहाज से बल्कि कॉन्फिडेंस के लिहाज से भी बहुत न्यूट्रलाइज हुई। जब आप विदेश में आते हैं, पहला टेस्ट मैच जीतते हैं, आप दूसरे टेस्ट मैच में टीम हल्की नहीं खिलाते। अब केविन पीटरसन ने कहा कि जी बहुत बधाई इंडिया इंग्लैंड बी को हराने के लिए, तो उसमें दोष इंडिया का नहीं है, वो इंग्लैंड की सोच का था। जिमी एंडरसन बहुत ज्यादा cricket खेलते नहीं थे, अब जब रिदम आ रही थी तो आपको उनको यहां पर खिलाना चाहिए था। सेकेंडली, क्या इंग्लैंड ने कंडीशंस को अच्छी तरह से रीड किया? क्या वो डॉम बेस को भी खिला सकते थे एक फास्ट बॉलर को ड्रॉप करके? तमाम सवाल हैं जो इंग्लैंड के खेमे में लटक रहे हैं। वो अगले टेस्ट मैच में अपनी गलतियों से सबक जरूर लेंगे। लेकिन भारत ने जो इस टेस्ट मैच में हासिल किया, नतीजा भी हासिल किया, और अच्छी बात यह कि एक टर्निंग ट्रैक पर तकरीबन हर बैट्समैन ने रन बनाए, शुभमन गिल को छोड़ के। Virat Kohli ने पहली इनिंग में 70, यहां पर 62 रन बनाए, और शायद Ravichandran Ashwin का ये कॉन्फिडेंस ये टीम पर रब करेगा। और मुझे लगता है कि यहां से अगर हम ये कहें कि इंडिया अगले दोनों टेस्ट मैच जीत सकता है, जीतेगा, तो गलत नहीं होगा। आप भी जाइए DAFA News पर प्रेडिक्शंस कर सकते हैं कि भाई आपको क्या लगता है, क्या इंडिया World Test Championship का फाइनल खेलेगा कि नहीं खेलेगा, क्या इंडिया ये सीरीज 3-1 से जीतेगा कि नहीं जीतेगा, Ravichandran Ashwin इस सीरीज में कितनी विकेटें लेंगे, या फिर Virat Kohli इस सीरीज में कितने रन बनाएंगे, Rohit Sharma इस सीरीज में कितने रन बनाएंगे। तो तमाम प्रेडिक्शंस आप कर सकते हैं DAFA News पर। iPhone 12 बम्पर इनाम है, 2 सोने के सिक्के हैं और पांच, दस इनाम है पांच पांच हजार के। तो फिलहाल sports tak के साथ रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और जो खबरें हैं इस सीरीज के मुतल्लिक आपको sports tak पर मिलती रहेंगी।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए sports tak को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।